इनको नोबल प्राइज फॉर मेडिसीन दिया गया नोबल प्राइज फॉर मेडिसीन यो वशूरा ओशीमी की से पुछा गया कि आपने ऐसी क्या चीज बनाई है कि दुनिया का सबसे बड़ा इनाम नोबल प्राइज आपको दिया जा रहा है तो उन्होंने का कि मैंने cancer की संभवता, possible, cancer की possible दवा खोज ली है तो दुनिया ने बड़ा जोर से उनका स्वागत किया कहा आपने cancer की दवा खोज ली कहा नहीं, दवा नहीं लेकिन एक cure, एक precaution मैंने खोज लिया है तो दुनिया ने पूछा बताईए ऐसा क्या किया जाए जिससे cancer नहीं होता तो उन्होंने कहा कि जब हम भूका रहते हैं और हमारी body के nutrients ख़तम होने लगते हैं जब हम भूका रहते हैं, तो हमारे जिस्म के सड़े-गले हिस्से को हमारी body खाने लगती है जिस्म के सड़े गले हिस्से को हमारी बॉडी खाने लगती है इसे आटो फैगी कहते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपके जिस्म के अंदर के गलीच हिस्सों को सड़े गले हिस्सों को आपका जिस्म खा ले तो आपको भूका रहना चाहिए ये खोज मैने की है जब बॉड़ी ऐसे हिस्सों को खाने लगीगी तब कैंसर का क्वांटम या परसेंटेज कम हो जागा है कहा डॉक्टर योवशूरा उशीमी एक इंसान को साल भर में कितने दिन भूका रहना चाहिए कि उसमें कैंसर ना पाया जाए तो उन्होंने कहा 20-25 दिन तकरीबन 9-10 घंटे भूका रह जाए अगर तो उसकी बॉड़ी उसके हिस्सों को खा लेगी उसे कैंसर नहीं होगा या रसूल अल्लाह अले वसल्म आज समझ में आया आपने मुमिन पर रोजे फर्ज क्यों किये आज समझ में आया आज